Hey everyone, welcome back to your favourite channel Magnet Brains. This is me Shipra Tiwari. बहुत बहुत स्वागत है। यहाँ पर आपको प्रोवाइड कराया जाता है बिल्कुल फ्री एजुकेशन ताकि आप अपने लाइफ में बहुत अच्छा कुछ कर सके बच्चों। तो आज हम एक नया टिश्यू लेने वाले हैं जिसका नाम है connective tissue. We have completed the epithelial tissue with this, uh, with its revision. Now आज हमको शुरू करना है Connective Tissue. जैसा कि आपको नाम से ही समझ में आ रहा है बच्चों, Connective Tissue मतलब Connective Tissue है तो वो कोई ना कोई चीज जोड़ेगा ही जोड़ेगा। समझ में आई बात? Connective Tissue शरीर में पाया जाने वाला मोस्ट अबंडेंट टिश्यू होता है। इससे ज्यादा कोई टिश्यू आपके शरीर पे नहीं पाया जाता, सबसे अधिक यही टिश्यू है। इसका मेन काम होता है लिंक करना बॉडी पार्ट्स को, इसका मेन काम होता है बॉडी को कनेक्ट करना। समझ में आ गई बात? तो बॉडी के डिफरेंट पार्ट्स को कनेक्ट करना, बोन से बोन को कनेक्ट करना, ब्लड पूरी बॉडी को कनेक्ट करता है। So there are different range of the connective tissue जिसके बारे में आज हम बात करने वाले हैं। So let's start. Connective tissue जैसा कि मैंने आपको बताया, it is the most abundant tissue, widely distributed into the body. ठीक है, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है और ये एनसीईआरटी का पॉइंट है और ये पूछा भी जाता है आपके नीट में कि बताइए कि आपके शरीर में सबसे अधिक इंपॉर्टेंट और मतलब सबसे इंपॉर्टेंट तो सब है, सबसे ज्यादा अबंडेंट टिश्यू कौन सा है, तो Connective Tissue जो है वो सबसे ज्यादा अबंडेंट टिश्यू होता है। नाउ Connective Tissue को पढ़ने से पहले I am going to start the classification. सीधे सीधे मैं बात करूंगी, पहले डिटेल पढ़ लेते हैं फिर क्लासिफिकेशन, ठीक है। चलिए लेट्स स्टार्ट। Connective Tissue जो है वो किन किन चीजों से मिलकर बना है, आजा बच्चों शुरू कर रहे हैं अपन। देखिए Connective Tissue जो है वो फॉलोइंग चीजों से मिलकर बना है। ये अपन लोग समझ गए कि connective tissue is the most abundant tissue, ठीक है। ये जो है ये सबसे ज्यादा अबंडेंट टिश्यू होता है, ओके। तो दुनिया में आए हो तो Connective Tissue सबसे ज्यादा होगा और बॉडी के डिफरेंट पार्ट्स को कनेक्ट करने का काम करता है। जैसे एक आध एग्जांपल बता देती हूँ तो आप और क्लियर हो जाएंगे। जैसे लिगामेंट, लिगामेंट एक Connective Tissue है, ठीक है। क्या है ये लिगामेंट, क्या करता है? एम एल बी नाम से समझ जाइए, बोन से मसल को कनेक्ट करने के लिए हम लिगामेंट का इस्तेमाल करते हैं। ऐसे ही होता है टेंडन, टेंडन भी एक Connective Tissue ही है, इसको आप याद कर सकते हैं। ना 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 ना, ये तो गड़बड़ हो गई ना। Ligament is B L B, bone से बोन को कनेक्ट करने के लिए लिगामेंट और मसल से बोन को कनेक्ट करने के लिए टेंडन, ठीक है। ओके, सो टेंडन, लिगामेंट, ऐसे एक आध और बता दूं क्या? हाँ, ब्लड ले लीजिए, ब्लड भी एक Connective Tissue है, बोन भी एक Connective Tissue है, कार्टिलेज भी एक Connective Tissue है। और लिखूं क्या? हम्म, बहुत जल्दी में रहती हूँ मैं, क्यों? तो एक है कार्टिलेज, ऐसे बहुत सारे Connective Tissue होते हैं, इनका फंक्शन ही यही है, दो डिफरेंट पार्ट्स को कनेक्ट करो। समझ में आई बात? जैसे ब्लड, ठीक है, ब्लड जो होता है वो एक Connective Tissue है जो बॉडी के हर पार्ट को कनेक्ट करता है बच्चों। मतलब बॉडी के किसी पार्ट को न्यूट्रिशन चाहिए तो आपको ब्लड तो चाहिए ही चाहिए पड़ेगा, ठीक है। तो ये तो मैंने कुछ रेंज बताई, ऐसे बहुत सारे होते हैं, एरियोलर होता है, एडिपोस होता है, टेंडन, लिगामेंट, ब्लड, लिम्फ, बहुत सारे, ठीक है। चलिए नाउ अब हम बात करेंगे इसके क्लासिफिकेशन या बात करेंगे इसके कंपोनेंट्स के। अब आपको देखना है कि Connective Tissue के कंपोनेंट क्या होते हैं, ठीक है, क्या होते हैं कंपोनेंट। ओके, Connective Tissue में फॉलोइंग कंपोनेंट्स हैं। देखिए सबसे पहले हम बात करेंगे किसके, देखिए सबसे पहले हम बात करेंगे कि Connective Tissue है तो कौन-कौन सी सेल से मिलके बनता है। उसके बाद हम बात करेंगे मैट्रिक्स की, ठीक है, उसके बाद हम बात करेंगे फाइबर्स की। ओके, Connective Tissue के कंपोनेंट्स के बारे में बात कर रहे हैं। Connective Tissue समझ गए ना, कनेक्शन मोस्ट अबंडेंट, यहाँ पे लिख देती हूँ मोस्ट अबंडेंट, ठीक है। ओके, एक एक करके सबके बारे में बात करेंगे अभी हम लोग। Now let's start the cells and the matrix. Let's start. चलिए यहाँ पर मैं आपको पहले एक इमेज बनाती हूँ, ठीक है। लेट्स स्टार्ट. इमेज बना ले अपन लोग यहाँ पे एक, आ जाओ। चलो कलर करना चाहते हो क्या? चलो कलर भी कर लो, आ जाओ कलर कर लो यहाँ पे। ये हमारे पास एक टिश्यू है हम लोग जिसके बारे में आज बात करेंगे। सबसे पहले हम बात करते हैं मैट्रिक्स की। ये वाइट वाइट जो चीज मैं बना रही हूँ, this is nothing, this is the matrix, ठीक है। ये जो वाइट वाइट चीज मैं आपको बना के बता रही हूँ ये कुछ और नहीं है, ये मैट्रिक्स ही है। नाउ क्वेश्चन इज कि ये मैट्रिक्स होता क्या है? मैट्रिक्स कुछ नहीं है बच्चों, matrix is the intracellular material. Matrix is what? It is the intracellular material बच्चों, that's it. Matrix is the intracellular material. Matrix is nothing, it is the intracellular material. अब क्वेश्चन ये है कि ये मैट्रिक्स बनाता कौन है? क्वेश्चन तो यही है ना कि who will make the matrix, कौन बनाता है मैट्रिक्स? देखो आ जाओ मेरे लल्ला, ध्यान से देखना। Cell will make the matrix, cell will make the matrix. अगर आपसे पूछे what is a matrix, matrix is the intracellular material. Who will make the matrix? The cell will make the matrix. अब क्वेश्चन ये है कि मैट्रिक्स कैसा हो सकता है? हम लोग ये सोचते हैं कि सेल का जो इंट्रा, जो टिश्यू का इंट्रासेलुलर मटेरियल है वो सब सॉलिड ही होता है। ऐसा नहीं होता है बच्चों, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता है। समझो बात को।
मैट्रिक्स का जो है, क्या कह सकते हैं, टेक्सचर लिखूंगी मैं यहाँ पे। अगर मैं बात करूं किसकी, टेक्सचर की, तो टेक्सचर मैट्रिक्स का कुछ भी हो सकता है, ठीक है। जैसे कि मैट्रिक्स कैसा हो सकता है, मैट्रिक्स हो सकता है आपका फ्लूइड, फ्लूइड। अब फ्लूइड मैट्रिक्स किसका होता है बताइए? ब्लड एक Connective Tissue है जिसका मैट्रिक्स फ्लूइड होता है, लिम्फ एक Connective Tissue है जिसका मैट्रिक्स फ्लूइड होता है, ठीक है। उसके हाँ एग्जाम्पल भी लिखूंगी, यहाँ पे लिख देती हूँ मैं, ब्लड हो गया, लिम्फ हो गया। अब अगर मैं बात करूँ बोन की, तो बोन का मैट्रिक्स होता है सॉलिड, ठीक है। बोन का मैट्रिक्स कैसा होता है? बोन का मैट्रिक्स हो गया सॉलिड, ठीक है, ओके। ऐसे ही कार्टिलेज हो गए, सॉलिड सॉलिड ही लिख दिया मैंने, क्यों? बोन का मैट्रिक्स होता है सॉलिड। ऐसे ही कार्टिलेज का मैट्रिक्स होता है सेमी सॉलिड, सेमी सॉलिड लिख दो, ओके। तो कुल मिला के बात यह है बच्चों कि मैट्रिक्स तो कैसा भी हो सकता है, कैसा भी, ठीक है, सॉलिड हो सकता है, फ्लूइड हो सकता है, सेमी सॉलिड हो सकता है। तो अब ब्लड का मैट्रिक्स लिक्विड है, तो किसने बनाया लिक्विड? ब्लड की सेल्स ने बनाया। तो ये हमको कंसेप्ट क्लियर हो गया कि जो मैट्रिक्स होता है, जो सेल के बीच का मटेरियल है, वो एक्चुअली सेल ही बनाती है। नाउ क्वेश्चन ये है हमारे पास अभी कि हमारे Connective Tissue में कौन-कौन सी सेल हो सकती है, ठीक है। अब मैं कुछ सेल का लिस्ट बना देती हूं आपको, तो आपको ये समझना है कि ये ये सेल्स पाई जाएंगी। आ जाओ देखो, अब मैं कॉमन Connective Tissue की वो बना देती हूँ सेल का लिस्ट, ठीक है। सेल्स कौन-कौन सी होनी चाहिए? सेल्स होनी चाहिए भैया मैक्रोफेजेस, ओके, मैक्रोफेज एक टाइप की डब्ल्यूबीसी है, बेसोफिल ये भी एक प्रकार की डब्ल्यूबीसी है, इओसिनोफिल ये भी एक टाइप की डब्ल्यूबीसी है, न्यूट्रोफिल ये भी एक टाइप की डब्ल्यूबीसी है, फाइब्रोब्लास्ट फाइबर्स बनाता है, और बताओ और क्या हो सकती है, एडिपोसाइट, हम्म, और क्या हो सकते हैं बताओ, हैं? तो ये कुछ कॉमन टाइप की सेल्स हैं जो हर मैट्रिक्स में पाई जाती हैं। बेटा ब्लड सेल्स भी हो सकती हैं, अगर ब्लड की बात कर रहे हो, अगर किसकी बात कर रहे हो, ब्लड की बात कर रहे हो, तो ब्लड होगा मैट्रिक्स में सेल। उसके बाद कॉन्ड्रोसाइट, अगर हम कार्टिलेज की बात कर रहे हैं तो कॉन्ड्रोसाइट होंगी। ऐसे ही ऑस्टियोसाइट, अगर हम बात कर रहे हैं किसकी, कार्टिलेज की, तो उसके मैट्रिक्स में उसकी सेल होंगी। ऐसे ही सेल होंगी लिम्फोसाइट, लिम्फोसाइट में भी बी लिम्फोसाइट, नहीं वैसे लिम्फोसाइट सारी ही होती हैं, तो उसके लिम्फ, लिम्फ है, हम्म, लिम्फ है तो उसके क्या हो रहा है यार, लिम्फ है तो उसके मैट्रिक्स में कौन सी सेल होंगी, लिम्फोसाइट, ठीक है। ये तो मैंने कुछ सेल बताई, ये तो मैंने कुछ सेल बताई, और भी हो सकती हैं, ठीक है। तो इतनी सेल्स होती हैं मैट्रिक्स में, ठीक है, इतनी सारी सेल्स, ओके। एक आधा बना लें तुम कहो तो, अगर तुम्हारा मन है तो लेट मी ड्रॉ, एक आध सेल बना लेते हैं। चलिए, तो ये कुछ सेल्स बना रही हूँ, खैर रहने दीजिए, सेल की जरूरत है नहीं अभी, ठीक है। मैट्रिक्स समझ में आया, these are the following cells जो यहाँ प्रेजेंट होती हैं। चलो खैर बना ही लेते हैं तो थोड़ा सही रहेगा। चलो आ जाओ बच्चों, देखो कौन कौन सी सेल्स होती हैं। सबसे पहले हम बात कर रहे हैं किस सेल की, सबसे पहले वी आर मेकिंग अलग अलग टाइप की सेल्स। देखिए सबसे पहले मैं बनाती हूँ न्यूट्रोफिल, पिंक कलर विजिबल नहीं है शायद, और थोड़ा डार्क ले लेती हूँ, ठीक है। सबसे पहले मैं बनाती हूँ न्यूट्रोफिल। मैं हर सेल का फंक्शन आपको बताऊंगी, पर अभी फिलहाल मैं बना देती हूँ। न्यूट्रोफिल बना लो, एक बना लो, अलग अलग कलर से बना देती हूँ, हालांकि जितने कलर ऑप्शन होंगे उतने ही बन पाएंगे, बट बनाते हैं। उसके बाद अपन बनाते हैं इओसिनोफिल, ठीक है। उसके बाद हम बनाते हैं बच्चों basophil. Let me make the basophil. आप देखते जाना कैसा न्यूक्लियस बन रहा है इसका। ये बन गया बेसोफिल। और क्या बना ले हम लोग, एडिपोसाइट बना लेते हैं, आ जाइए एडिपोसाइट बना लीजिए, ओके, ये हो गई एडिपोसाइट। उसके बाद फाइब्रोब्लास्ट बना लीजिए, एक आधा फाइब्रोब्लास्ट बना लीजिए, चलिए फाइब्रोब्लास्ट बना लीजिए, हाँ ठीक है, फाइब्रोब्लास्ट बना लिए। उसके बाद आप क्या बना लीजिए, थोड़े से और क्या बना लोगे, मैक्रोफेजेस बना लो, और क्या करोगे, ये हो गए मैक्रोफेजेस, ठीक है। अब आप ध्यान समझना जो मैं बोल रही हूँ, एक लेबलिंग कर देती हूँ, हालांकि इसकी जरूरत नहीं है। ये क्या है, न्यूट्रोफिल। न्यूट्रोफिल जो होता है ये सबसे ज्यादा मोस्ट अबंडेंट डब्ल्यूबीसी होता है। मैं एक एक सेल के बारे में बात भी करेंगे, टेंशन ना लो, ठीक है। अभी तो मैं बस एक ओवरव्यू बता रही हूँ। ये न्यूट्रोफिल हो गया, ये हो गया इओसिनोफिल हो गया, ईओ ईओ, ठीक है, ये हो गया इओसिनोफिल, ठीक है, और ये हो गया बेसोफिल, ठीक है। ये सब क्या है बेटा, ये सब क्या है मेरे लल्ला, ये सब डब्ल्यूबीसी है, ठीक है, ओके। अभी पढ़ेंगे हम लोग इसको, थोड़ा डिटेल से पढ़ेंगे, हालांकि मैं सब पढ़ा चुकी हूँ, सर्कुलेटरी सिस्टम में टाइप्स ऑफ डब्ल्यूबीसी का लेक्चर लगा के आइए। चलिए, उसके बाद ये कौन सी सेल हो गई, ये हो गई एडिपोसाइट। ये क्या हो गई, एडिपोसाइट। ये क्या स्टोर करती हैं, ये फैट स्टोर करती हैं, ठीक है। ये हो गए फाइब्रोब्लास्ट, ये क्या हो गए, फाइब्रोब्लास्ट। फाइब्रोब्लास्ट क्या बनाते हैं, फाइबर बनाते हैं, ठीक है। वैसे ही ये क्या हो गए, लिम्फोसाइट। बेटा मेरे लल्ला, ऐसे बहुत सारे सेल्स इसमें हो सकते हैं, बहुत सारे सेल्स, ठीक है, ओके। तो ऐसे बहुत सारे सेल्स इन मैट्रिक्स में पड़े हुए हो सकते हैं। हम लोग इन सेल्स के बारे में बात करेंगे अभी, एक एक इंडिविजुअल सेल्स के बारे में, ठीक है। क्लियर हो गई ये बात कि connective tissue most abundant tissue है। Connective Tissue का काम है चीजों को कनेक्ट करना। मैंने कुछ Connective Tissue के एग्जाम्पल आपको बताया, जैसे लिगामेंट बोन से बोन को कनेक्ट करता है, टेंडन मसल से बोन को कनेक्ट करता है, ब्लड पूरी बॉडी को कनेक्ट करता है।
लिम्फ टिश्यू और ब्लड को कनेक्ट करता है। बोन, बोन तो सबको कनेक्ट करती है, बोन तो आपका फ्रेमवर्क बना रही है। कार्टिलेजेस भी जो है ये कनेक्शन का ही काम, सपोर्ट का काम करते हैं। तो these, uh, connective tissue is basically meant for the support and framework, that is why it is the most abundant tissue. Now इसको मैं अब रब करती हूँ और मैं फाइबर्स के बारे में यहाँ पे कुछ बात करना चाहती हूँ। जैसा कि आपको ये समझ में आया कि बॉडी में <clears throat> जो Connective Tissue होते हैं उनकी जो फाइब्रोब्लास्ट सेल्स होती हैं ये बता, ये बनाती हैं फाइबर्स। अब देखो, ये याद रखो, फाइबर्स जो हैं, फाइबर्स जो है वो दो टाइप के हो सकते हैं। कौन-कौन से फाइबर्स हो सकते हैं? एक होता है कोलेजन फाइबर, ठीक है, एक बच्चा होता है कोलेजन फाइबर और एक होता है इलास्टिन, एक होता है इलास्टिन। एक फाइबर कभी भी सिंगल नहीं रहता है, एक फाइबर ग्रुप में रहते हैं, ठीक है। कोलेजन दो टाइप के फाइ-, फाइब्रोब्लास्ट जो होते हैं ये फाइबर्स बनाते हैं। फाइब्रोब्लास्ट जो फाइबर्स बनाते हैं ये बेसिकली दो प्रकार के हो सकते हैं। कौन-कौन से प्रकार के? कोलेजन। कोलेजन किस कलर का होता है? व्हाइट कलर का होता है, ठीक है। ये आपको स्ट्रेंथ देता है। क्या देता है? स्ट्रेंथ देता है। और ये नॉन फ्लेक्सिबल होता है। कैसा होता है बच्चों? नॉन फ्लेक्सिबल। जबकि इलास्टिन कैसा होता है? फ्लेक्सिबल होता है, ठीक है। ये येलो कलर का होता है, ओके, और ये आपको इलास्टिसिटी देता है। तो ये बात हमें क्लियर हो गई। ऐसे रेटिकुलर फाइबर भी होते हैं पर वो अभी आपके सिलेबस में नहीं है। तो फाइब्रोब्लास्ट जो होती हैं ये दो प्रकार के फाइबर्स बनाती है, एक होता है कोलेजन, एक होता है इलास्टिन, ठीक है। कोलेजन जो होता है ये स्ट्रेंथ देता है, ठीक है। अ, टेंडन में पाया जाता है कोलेजन फाइबर और लिगामेंट में पाया जाता है इलास्टिन फाइबर। इसके बारे में हम अभी बात कर रहे, करेंगे, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए पहले। ये बातें आपको क्लियर हो गई बच्चों। नाउ एक चीज और बता दूं, यहाँ पे कहाँ पे बताऊं यार, चलो कोई बात नहीं, मैं स्लाइड पढ़ा देती हूँ पहले, फिर बताती हूँ। देखो तो Connective Tissue सबसे अबंडेंट होता है, ये लिविंग सेल, इसमें लिविंग सेल्स होती हैं। ये लिविंग सेल एक non intercell, non living intra, intercellular matrix में घुसी हुई रहती है। क्वेश्चन ये है कि इंट्रासेलुलर जो मैट्रिक्स है ये बना किससे रहता है? आओ देख लो, ये इंट्रासेलुलर, इंटरसेलुलर मैट्रिक्स है, ये प्रोटीन और कुछ मॉडिफाइड पॉलीसैकेराइड से बना होता है, ठीक है, इससे बना होता है। देख लो, ये है एक, अ, Connective Tissue का डायग्राम। एडिपोसाइट सेल्स हैं, ये एडिपोसाइट सेल्स हैं, कोलेजन फाइबर्स हैं, फाइब्रोब्लास्ट सेल्स हैं, ठीक है। फिर उसके बाद, अ, आपकी ब्लड वेसल्स भी हैं, रेटिकुलर फाइबर, मोनोसाइट, लिम्फोसाइट, बहुत सारी सेल्स हैं इसके अंदर, ठीक है। It connect the different tissues or organ and provide support to the various structure of animal body. It forms the packaging around the organ. इसके बारे में भी हम डिस्कस करने वाले हैं। चलिए नाउ अब हम बात करेंगे, कंपोनेंट समझ में आया आपको? कंपोनेंट समझ गए आप, मैट्रिक्स समझ गए, सेल समझ गए, फाइबर समझ गए, ठीक है। अच्छा, आ, अभी अपन बात करते हैं, थोड़ा सा क्लासिफिकेशन हो जाए क्या? हाँ हो जाए, क्लासिफिकेशन हो जाए। चलो, तो Connective Tissue जो है वो बेसिकली तीन प्रकार का होता है। कौन कौन सा? Loose connective tissue, dense connective tissue और स्पेशलाइज्ड Connective Tissue. कौन कौन सा? Loose connective tissue, dense connective tissue और स्पेशलाइज्ड Connective Tissue. ठीक है, लूज Connective Tissue जिसमें जो सेल्स होंगी वो बहुत ही ज्यादा लूज होंगी। ठीक है, यहीं पे लिख देती हूं मैं, जो सेल्स होंगी वो कैसी होंगी? लूज होंगी बहुत ज्यादा। ठीक, सेल्स कैसी होंगी? Loose arrangement of cell, loose arrangement. अब यहाँ पर यही प्रॉब्लम होता है, जब मैं अपने हिसाब से बनाती हूँ तो फिर सही रहता है। यहाँ पर होता है लूज अरेंजमेंट ऑफ सेल। ठीक, अब तुम मुझे बताओ, अगर किसी टिश्यू का की सेल्स का लूज अरेंजमेंट होगा, मेरी बात को ध्यान समझना, अगर किसी टिश्यू की सेल्स का लूज अरेंजमेंट होगा तो सेल्स दूर दूर होंगी, और अगर सेल्स दूर दूर होंगी तो वो टिश्यू कैसा हो जाएगा बच्चों? वीक। तो it is a weakest connective tissue, weakest connective tissue. ठीक, ओके। अब ये दो प्रकार का हो सकता है, ये हो सकता है एक्चुअली नॉट वीकेस्ट मत लिखो, लूज Connective Tissue में लिखो कि लेस स्ट्रेंथ, क्योंकि वीकेस्ट होता है एरियोलर। ठीक है, सिर्फ ये याद रखो कि loose arrangement of the cell. Now loose connective tissue दो प्रकार का हो सकता है, एक होता है एरियोलर Connective Tissue, एक होता है एडिपोज Connective Tissue. नाउ थोड़ा सा डिस्कस करेंगे, हालांकि आ, आ, इसके बारे में हम लोगों को अभी डिटेल से पढ़ना भी है तो टेंशन नहीं लेना है। Loose connective tissue, okay, loose connective tissue के as we know that we have two types. Number one is areolar, areolar and adipose. मैं सिर्फ अभी ओवरव्यू दे रही हूं, एरियोलर और एडिपोज। अभी क्लासिफिकेशन पढ़ रहे हैं तो थोड़ा थोड़ा सा पढ़ते चलते हैं। एरियोलर जो होता है, it is the most abundant connective tissue, most abundant connective tissue. Okay, beneath the skin, beneath the skin पाया जाता है ये।
अब आप ध्यान से समझना, जब मैंने आपको अभी सिर्फ ओवरव्यू पढ़ रहे हैं हम लोग, पहले पूरा एक थोड़ा थोड़ा डिस्कस करेंगे फिर एक एक करके। जब मैंने आपको स्किन पढ़ाया था तो मैंने आपको बताया था कि जो स्किन की बेसमेंट मेम्ब्रेन होती है उसके जस्ट नीचे एक Connective Tissue होता है। कौन सा टिश्यू होता है? Connective Tissue होता है, ठीक है। अब ये Connective Tissue कौन सा है? ये Connective Tissue है एरियोलर। क्या है ये? एरियोलर। एरियोलर एक ऐसा टिश्यू होता है जिसमें बहुत सारी सेल्स होती हैं, पर इनमें किसी भी प्रकार का कोई अरेंजमेंट नहीं होता, ठीक है। सेल अरेंजमेंट इस टिश्यू में जो सेल अरेंजमेंट है वो इरेगुलर है। सेल, सेल अरेंजमेंट कैसा है बच्चों? सेल अरेंजमेंट है इरेगुलर, ठीक है। इसका मतलब ये है कि इसमें सेल का कोई अरेंजमेंट नहीं है। कोई भी सेल, जो कि मैंने बहुत सारी आपको बताई, macrophages, B cell, T cell, बहुत सारी सेल्स बताई, उनका कोई अरेंजमेंट नहीं है, कहीं भी पड़ी हुई है और टाइटली पैक्ड नहीं है, इधर उधर कहीं भी पड़ी है, इसलिए ये लूज Connective Tissue है। कहाँ पाया जाता है? ये पाया जाता है आपके एपिडर्मिस के नीचे या बेसमेंट मेम्ब्रेन के नीचे। It provides the supply of the oxygen and nutrient to the epidermis. Clear हो गई इतनी बात? ना हो। एडिपोज टिश्यू, बस बेटा दस स्क्रीन में इतना लिखूंगी, अभी डिटेल्स बाद में पढ़ेंगे। अगर मैं एडिपोज टिश्यू को देखूं तो ये क्या होता है? फैट स्टोरिंग टिश्यू। क्या होते हैं ये? फैट स्टोरिंग टिश्यू। बस अभी इतनी ही बात करेंगे। इनके पास एक स्पेशल सेल होती है जिसको आप कहते हैं एडिपोसाइट। एडिपोसाइट जो होती है वो फैट को स्टोर करने का काम करती है। आगे बढ़े, नेक्स्ट क्लासिफिकेशन में आगे क्या हो रहा है? एरियोलर समझ गए आप, एडिपोज समझ गए आप। डेंस Connective Tissue, ठीक है। डेंस Connective Tissue में अगर आप बात करेंगे तो we have two types of tissue dense connective tissue में, डेंस रेगुलर और डेंस इरेगुलर, ठीक है। डेंस रेगुलर Connective Tissue पढ़ते हैं हम लोग। डेंस रेगुलर Connective Tissue का मतलब ये होता है कि आपका जो मैट्रिक्स है, आ, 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 हाँ, अब हम बात कर रहे हैं डेंस Connective Tissue. आ जाओ इधर देखो, हम्म, dense connective tissue, okay. Dense connective tissue में दो देखे आप, एक देखिए रेगुलर, रेगुलर, एक देखिए इरेगुलर, ठीक है। रेगुलर का मतलब ये है कि, अ, डेंस Connective Tissue जो होता है, अ, इसमें जो सेल्स का अरेंजमेंट है, जैसे फाइबर्स का जो अरेंजमेंट है, तो they know they are very regularly arranged, fibres are very regularly arranged. Irregular में जो इनके फाइबर्स होते हैं वो बहुत ही इरेगुलर मैनर में किसी भी डायरेक्शन में अरेंज रहते हैं, ठीक है। ये बात समझ में आ गई आपको। तो लूज Connective Tissue में आपने क्या पढ़ा? एरियोलर और एडिपोज। डेंस में आप क्या पढ़ रहे हैं? डेंस में भी आप रेगुलर और इरेगुलर पढ़ रहे हैं।
इनमें जो फाइबर्स प्रेजेंट हैं, जो टिश्यूज प्रेजेंट हैं, या मैं कहूँ जो फाइबर, जो सेल प्रेजेंट है, वो बहुत ही ज़्यादा रेगुलरली प्रेजेंट है, ठीक है, बहुत रेगुलर मैनर में प्रेजेंट है। रेगुलर का एक एग्जाम्पल, दो एग्जाम्पल हैं, एक है टेंडन, टेंडन और एक है लिगामेंट। अब अभी आपको थोड़ी देर पहले मैंने टेंडन के बारे में पढ़ाया था, एम टी बी। मसल से बोन को जोड़ने के लिए टेंडन का इस्तेमाल होता है, ठीक है, और बी एल बी, बोन से बोन को जोड़ने के लिए लिगामेंट का इस्तेमाल होता है। अब टेंडन और लिगामेंट इन दोनों को पता है, ठीक है, यहाँ पे लिख देती हूं मैं, तो they knows, they knows the direction of pulling, okay, इनको पता होता है, ध्यान से समझो, देखो टेंडन और लिगामेंट दोनों फाइबर्स से बने हुए आ, क्या कह सकते हैं, Connective Tissue है, ठीक है। इसमें जो फाइबर पाया जाता है ये होता है कोलेजन, अभी अपन ने डिस्कस किया था, और इनमें जो फाइबर पाया जाता है वो होता है इलास्टिन, ओके। अब टेंडन और लिगामेंट की कहानी ये है कि टेंडन मसल और बोन के बीच में होता है और लिगामेंट जो होता है बोन और बोन के बीच में होता है। अब इनको डिटेल में पढ़ेंगे तो अभी बता, बताऊंगी आपको। टेंडन और लिगामेंट इन दोनों को पता होता है कि इनको किस जगह पर मूव करना है, ठीक है, इसलिए कैसे होते हैं, irregular, irregular dense connective tissue, irregular नहीं, रेगुलर डेंस Connective Tissue. इतनी बात क्लियर हो गई, इसका स्क्रीनशॉट लीजिए पहले ना बच्चों, ये बात हमको क्लियर हो गई। अच्छा, एरियोलर में एक और चीज याद रखना है, it is the most abundant, most abundant connective tissue, क्योंकि ये पाया जाता है बीनीथ द स्किन, और जहां जहां भी स्किन होगी वहां वहां पे एरियोलर टिश्यू होगा, ठीक है। कोई दिक्कत, कोई परेशानी? अगर स्किन का एक डायग्राम आप छोटा सा छोटा सा बना देती हूं मैं, ये स्किन है, ओके, ये क्या है, स्क्वैमस एपिथेलियम है, इसके नीचे होता है Connective Tissue, ठीक है, इसके नीचे है ये Connective Tissue, ध्यान से देखना ना, ओके। इसके नीचे एक और टिश्यू होता है, इसके नीचे और एक और टिश्यू होता है जिसको कहते हैं सबक्यूटेनियस टिश्यू। ध्यान से देखना, मैं बहुत ही छोटा सा डायग्राम बता रही हूँ। तो ये क्या हो गया, ये क्या हो गया, एपिडर्मिस, ओके, एपिडर्मिस में कोई ब्लड सप्लाई नहीं होती। ये हो गई डर्मिस। डर्मिस किससे बनी होती है, डर्मिस किससे बनी होती है, यहाँ पे होता है डेंस इरेगुलर Connective Tissue. यही तो मैं बताना चाह रही थी, ओके, यही तो मैं बताना चाह रही थी कि रेगुलर का एग्जाम्पल तो तुमने पढ़ लिया टेंडन और लिगामेंट, इरेगुलर का क्या है, तो एपिडर्मिस के नीचे डर्मिस होता है, एपिडर्मिस के नीचे बेसमेंट मेम्ब्रेन, बेसमेंट मेम्ब्रेन के नीचे डर्मिस, डर्मिस बनता है डेंस इरेगुलर Connective Tissue से, और ये होता है सबक्यूटेनियस टिश्यू।
ये क्या है बच्चों? सब क्यूटेनियस टिश्यू। अब सब क्यूटेनियस टिश्यू जो डर्मिस के नीचे होता है, ये दो चीजों से बनता है, एक बनता है एडिपोज और बनता है एरिओलर से। तो बेटा पूरे बॉडी में तो स्किन है, हर जगह तो स्किन है, तो एडिपोज और एरियोलर वहां पे टिश्यू पाए जाते हैं। तो beneath the skin, beneath the skin, areolar देख रहे हो ना, beneath the skin, adipose beneath the skin, dense irregular connective tissue beneath the epidermis, ठीक है। तो इरेगुलर टिश्यू में we know, we don't know the direction, okay. Irregular tissue की कहानी ये है कि हमें डायरेक्शन नहीं पता है, द अरेंजमेंट ऑफ फाइबर्स, ठीक है, हमको नहीं पता है। तो ये क्या बनाते हैं? ये बनाते हैं कवरिंग बच्चों। क्या बनाते हैं? कवरिंग। किसकी कवरिंग बनाते हैं? जैसे पेरिकार्डियम हार्ट की कवरिंग बनाते हैं, ठीक है। और कहाँ पाए जाते हैं? स्किन में पाए जाते हैं। ऐसे हड्डियों की भी कवरिंग बनाते हैं। कुल मिला के ये कवरिंग्स में पाए जाते हैं। इतनी बात क्लियर हो गई। लूज Connective Tissue का इंट्रो समझ में आया, एरियोलर समझ में आया, एडिपोज समझ में आया, डेंस का समझ में आया, रेगुलर इरेगुलर समझ में आया। रेगुलर का एग्जांपल टेंडन लिगामेंट, अभी डिटेल से लेंगे इसको हम। इरेगुलर का पेरिकार्डियम, पेरियोस्टियम, स्किन, ठीक है। अब आ जाओ, क्या कहती है कहानी। तो ये देखिए डेंस रेगुलर में, डेंस रेगुलर का एग्जाम्पल टेंडन और लिगामेंट, ठीक है, बी एल बी और एम टी बी। उसके बाद अब डेंस इरेगुलर का क्या है, ये क्या बनाते हैं? कवरिंग, कवरिंग। तो ये कहाँ पाए जाएंगे? कवरिंग वाले कहाँ पाए जाएंगे? कवरिंग में पाए जाएंगे, हार्ट की कवरिंग में, बोन की कवरिंग में, हर चीज की कवरिंग में, ठीक है। और, और कहाँ पाए जाते हैं बताइए? स्किन के नीचे, ठीक है, ओके। स्किन के नीचे मतलब एपिडर्मिस के नीचे। नाउ स्पेशलाइज्ड Connective Tissue जो है, स्पेशलाइज्ड Connective Tissue का मतलब ये है कि एक ऐसा टिश्यू जो कोई विशेष प्रकार का फंक्शन करे बेटा, ठीक है, विशेष प्रकार का फंक्शन करे। एक होता है, इसका दो टाइप होता है, एक होता है स्केलेटल Connective Tissue जो आपको सपोर्ट करता है, और एक होता है फ्लूइड Connective Tissue जो आपके लिए ट्रांसपोर्ट करता है। तो इनके स्पेसिफिक फंक्शन है। आ गई बात समझ में? इनके स्पेसिफिक फंक्शन है। तो अगर किसी स्पेसिफिक फंक्शन के आधार पर कोई Connective Tissue बनाया गया, जैसे बोन और कार्टिलेज, बोन और कार्टिलेज क्या करते हैं? ये कनेक्ट करते हैं, सपोर्ट करते हैं, स्ट्रेंथ देते हैं, ठीक है। और फ्लूइड Connective Tissue ट्रांसपोर्टेशन में हेल्प करते हैं। समझ में आ गई बात? एडिपोज भी इसका एग्जाम्पल हो सकता है, पर normally adipose is the example of the irregular loose connective tissue. Done, इतनी बात क्लियर हो गई सबको, ठीक है? कोई दिक्कत, कोई परेशानी? तो बच्चों अब हम एक एक Connective Tissue को थोड़ा सा डिटेल में लेते हैं। वैसे आपको मैं बता दूं कि आप ऑलरेडी जो मैं डिटेल में पढ़ाऊंगी वो मैं आप लोगों को ऑलरेडी बहुत बार पढ़ा चुकी हूँ, ठीक है। अच्छा, मैंने अभी आपको बताया कि जो लूज Connective Tissue होता है, चाहे डेंस Connective Tissue होता है, चाहे कोई भी Connective Tissue है, सेल्स ऑलमोस्ट सब में सेम ही रहती हैं, ठीक है। किसी में थोड़ी ज़्यादा रहती हैं, किसी में थोड़ी कम रहती हैं। तो जैसे मैंने आपको इतने सारे टाइप ऑफ डब्ल्यू बी सीज पढ़ाए हैं, तो टाइप ऑफ डब्ल्यू बी सी का अगर आपको लेक्चर लगाना है तो आप ट्रांसपोर्टेशन में टाइप्स ऑफ डब्ल्यूबीसी दी हुई है, उसको आप पढ़ लेना। फ्लूइड Connective Tissue ब्लड होता है और इस फ्लूइड Connective Tissue के बारे में हम लोग थोड़ा सा ही बात करेंगे क्योंकि मैं ऑलरेडी तुमको ब्लड के बारे में अच्छे से पढ़ा चुकी हूँ। खैर रिलेटेड भी अभी हम बात कर रहे हैं लूज Connective Tissue में। लूज Connective Tissue में भी हम जिस टिश्यू की बात कर रहे हैं वो है areolar tissue. Okay, loose connective tissue, why the name is loose connective tissue? क्योंकि इनमें जो सेल्स होती हैं वो दूर दूर होती हैं। आ गई बात समझ में? जो सेल्स हैं वो क्या है? Cells and fibres are loosely arranged. Loosely का मतलब होता है दूर दूर। देखो भैया, <clears throat> लूजली है तो वीकेस्ट है, कमजोर होते हैं ये, बहुत ज्यादा स्ट्रांग नहीं होते हैं। जैसे बोन होता है, जैसे टेंडन लिगामेंट होते हैं, इतने स्ट्रांग नहीं होते, ये वीक होते हैं पर बहुत ज्यादा होते हैं। ये हमेशा याद रखिएगा कि वीक होंगे पर बहुत ज्यादा होते हैं। लूज Connective Tissue के दो प्रकार होते हैं, एक होता है एरियोलर टिश्यू और एक होता है एडिपोज टिश्यू। एरियोलर टिश्यू के बारे में पहले करते हैं अपन लोग काम, बनाती हूँ डायग्राम, समझते हैं कहानी, then will move to the adipose tissue. अच्छा, एक चीज मैं और बता दूं, जो डायग्राम मैं बनाने वाली हूँ ना वो ऑलरेडी तुम बना चुकी हूँ मैं, कितने बार पता है, एक दो तीन चार पांच बार तो बना ही चुकी होंगी, पर ठीक है क्योंकि मौका है, दस्तूर है, तो डायग्राम बना लेते हैं। आ जाइए, तो सबसे पहले डिटेल पढ़िए कि एरियोलर टिश्यू कहता क्या है। ये देखिए एनसीईआरटी में ये डायग्राम बना हुआ है, हम इसको डिस्कस करेंगे, ठीक है। Areolar tissue is the most widely distributed connective tissue. Important point है, इंपॉर्टेंट पॉइंट है, नीट में ये पॉइंट एज इट इज पूछा गया है कि बताइए कि most widely distributed connective tissue कौन सा है। तो मेरे लाल, मेरे बच्चों, most widely distributed connective tissue है एरियोलर टिश्यू। अच्छा, इसको लूजली को कैसे याद रखोगे कि एरियोलर उसका एग्जाम्पल है लूजली Connective Tissue का, कैसे याद रखोगे? तो एयर से याद रखना, जिसकी सेल्स दूर दूर हो और एयर पास हो जाए तो areolar, areolar, areolar is the example of the loose connective tissue, ठीक है, ऐसे याद रखना। अब हम वो तो पढ़ नहीं रहे हैं, पर लेट इट बी, ये याद रखना कि एयर से याद रखना areolar. Now areolar connective tissue जो है ना, ये बेसिकली इसको कहते हैं हम लोग पैकेजिंग टिश्यू बच्चों, ठीक है, इसका नाम होता है packaging tissue. Okay, packaging tissue. अच्छा, एक चीज आ, याद रखिएगा, नोट्स। कल के लेक्चर में मेरे को बहुत सारे लोगों ने कमेंट किया कि नोट्स चाहिए, नोट्स चाहिए, नोट्स चाहिए। यहाँ पर हम लोग क्या कर रहे हैं बेटा, भजन कर रहे हैं क्या? हाँ, यहाँ पर क्या हम लोग भगवान को अगरबत्ती दिखा रहे हैं क्या? बोलो क्या कर रहे हैं? ये ये जो कहानी लिखी हुई है, जो मैं इतना सारा बोर्ड में मर मर के मेरे हाथ दुखते हैं रात में, रात में बोर्ड का सपना आता है कि मैं लिख रही हूँ और सामने वाले बोल रहे हैं राइटिंग अच्छी नहीं है, थोड़ा अच्छे से लिखिए आप मैडम। तो क्या कर रहे हैं, नोट्स ही तो बना रहे हैं ना हम लोग। तो ये नोट्स काहे के लिए हैं? ये नोट्स बनाओ अपनी कॉपी में। नोट्स चाहिए, नोट्स चाहिए, नो, वो नोट्स क्या होता है, यही तो नोट्स है और इसी में से तो आने वाला है।
ठीक है, ऐसा थोड़ी कि भगवान ने कोई अलग से नोट्स अवतरित करके दिए हैं तुम्हें, बेटा यही है नोट्स, इसी को बनाना है अपने को, समझ गए। चलो, तो इसे हम कहते हैं पैकेजिंग टिश्यू। देखिए पैकेजिंग टिश्यू मतलब ये है कि जितने भी आपके ऑर्गन्स होते हैं, जितने भी ऑर्गन्स होते हैं, चाहे कोई ब्लड वेसल होती है, इनके चारों तरफ ये टिश्यू पाया जाता है, समझ गए। ये पैक करता है क्योंकि इसमें डिफरेंट टाइप्स ऑफ सेल्स होती हैं, तो ये बहुत सारे फंक्शन एक साथ परफॉर्म कर सकते हैं। जैसे कि डब्ल्यू बी सी है तो प्रोटेक्शन परफॉर्म कर सकते हैं, फाइबर्स है तो स्ट्रेंथ दे सकते हैं, फाइब्रोब्लास्ट है जो फाइबर्स बनाते हैं वो स्ट्रेंथ देते हैं, ठीक है। और इसके अंदर ब्लड वेसल्स भी होती हैं जो ब्लड ऑक्सीजन प्रोवाइड करती हैं ऑर्गन को। तो ये जो टिश्यू होता है इसको हम पैकेजिंग टिश्यू कहते हैं और ये हर ऑर्गन के चारों तरफ पाया जाता है। एरियोलर Connective Tissue जो है ये आपकी स्किन में भी पाया जाता है। आ गई बात समझ में कि आपका जो एरियोलर टिश्यू है ये आपके स्किन में भी पाया जाता है। आइए देखें कि ये स्किन में कैसे पाया जाएगा और कहाँ पाया जाएगा। ये भी डायग्राम पता है मैं बहुत बार बना चुकी हूँ, पर ठीक है अब क्योंकि बात चली है तो बता देती हूँ। तो ये क्या करता है, क्योंकि ये चारों तरफ पाया जाता है इसलिए ये फ्रेमवर्क बनाता है। फ्रेम देखो, जैसे कि आप देख रहे हो कि ये मान लो कि कोई एक एरियोलर टिश्यू का डायग्राम है। ये एरियोलर टिश्यू में आपको दिखाई दे रही हैं नर्व्स, आपको दिखाई दे रही हैं ब्लड वेसल, और इन सब के चारों तरफ आपको इतनी सारी सेल्स दिखाई दे रही हैं जो कि एक एरियोलर टिश्यू का फॉर्मेशन करती हैं। तो कोई भी ऑर्गन हो एरियोलर टिश्यू तो पाया ही जाएगा। It make the covering, it makes the package packet of the organ, ठीक है, ताकि ऑर्गन को हम क्या कर सके, प्रोटेक्ट कर सके from the external jerk, from the external infection, anything, ठीक है। उसके बाद एरियोलर टिश्यू जो होता है ये स्किन को मसल से ज्वाइन करने का काम करता है। मैं बताऊंगी कैसे है, अभी आप टेंशन ना लो, टेंशन ना लो मुन्ना, बता रही हूँ। ये वाला पॉइंट जो है ना कि ये जो एरियोलर टिश्यू होता है वो स्किन को मसल से ज्वाइन करके रखता है। एरियोलर टिश्यू जो होता है वो ऑर्गन के इनसाइड होता है, उसको पैक करता है, ठीक है। एरियोलर टिश्यू जो होता है मसल के चारों तरफ पाया जाता है, ब्लड वेसल के चारों तरफ पाया जाता है। अरे देखो ना, यहाँ पे आपने ब्लड वेसल्स और नर्व बनाई है, उसके चारों तरफ आपको एरियोलर टिश्यू दिख रहा है। इसका मतलब ये कि ये ब्लड वेसल्स और नर्व को चारों तरफ से कवर करता है, ऑर्गन के इनसाइड होता है, तो कुल मिला के ये ऑर्गन्स को अंदर से और नर्व्स और ब्लड वेसल को बाहर से पैक करने का काम करता है, इसीलिए इसका नाम पैकेजिंग टिश्यू होता है। ये वीकेस्ट है टिश्यू, ठीक है, वीकेस्ट Connective Tissue है, या कह सकते हैं हाँ वीकेस्ट Connective Tissue है और मोस्ट अबंडेंट है। ये याद रखना है अपने को कि ये मोस्ट अबंडेंट है। नाउ अब हम बात करते हैं कि ये पाया कहाँ कहाँ जाएगा। चलो आ जाओ, क्या बोल रही हूं मैं कहानी, देखो ये कहानी मैं बहुत बार बता चुकी हूं।
और ये सारा डायग्राम जो है ना आपको कंठस्थ होना चाहिए, याद होना चाहिए। जो याद नहीं होगा तो फिर मैं क्या करूंगी बेटा, ऐसे थोड़ी गोल के पिला सकती हूँ, पढ़ा ही सकती हूँ तुम्हें मैं। आ जाओ देखेंगे। सबसे पहले बनाओ बिना कुछ सोचे समझे एक बेसमेंट मेम्ब्रेन, एरियोलर, आहा बेसमेंट मेम्ब्रेन बनानी है हम लोगों को, तो एक बेसमेंट मेम्ब्रेन बना लीजिए। ये हो गई बेसमेंट मेम्ब्रेन, ठीक है। बेसमेंट मेम्ब्रेन के ऊपर ड्रॉ करिए, क्या ड्रॉ करेंगे बताइए? बेसमेंट मेम्ब्रेन के ऊपर ड्रॉ करिए एपिथेलियल टिश्यू। ड्रॉ कर लिया। हम लोग स्किन का डायग्राम बना रहे हैं और हम एरियोलर Connective Tissue की लोकेशन समझ रहे हैं। स्किन बना लीजिए, बन गई स्किन, ठीक है, ओके, ये स्किन हो गई। उसके ऊपर स्किन कैसी एपिथेलियम है? केराटिनाइज्ड एपिथेलियम है, ये याद रखिएगा, क्योंकि ऊपर की जो सेल्स हैं वो फ्लैट होकर केराटिन का डिपोजिशन करने लगती हैं, समझ गए। अब केराटिन में ये आपको पहले ही पता है कि जो एपिथेलियम टिश्यूज होते हैं इनमें कोई ब्लड सप्लाई तो होती नहीं है, नो ब्लड सप्लाई, ठीक है, इनमें कोई ब्लड सप्लाई होती नहीं है, तो इनको ब्लड सप्लाई कौन देगा? ये एक बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, जीवन का प्रश्नवाचक चिन्ह यहीं पर लगता है। तो देखेंगे कि क्या है कहानी, आ जाइए। हम्म, हम्म, हम्म। चलो, तो यहां पर ये क्या हुआ, आ गया। अब यहां पर मैं एक टिश्यू बना रही हूं, देखिए ध्यान से क्या बना रही हूं मैं। यहां पर मैं एक टिश्यू बना रही हूं, देखो गौर से देखो और बोलो जय माता दी, ठीक है। तो यहां पर आप बना रहे हैं एक layer which is called as dermis, ठीक है। बेसमेंट मेम्ब्रेन लिख देती हूँ, ऑरेंज वाली बेसमेंट मेम्ब्रेन है, ठीक है। बेसमेंट मेम्ब्रेन मेरे साथ लिखते जाया करो जो मैं बोल रही हूं। तो बेसमेंट मेम्ब्रेन और एपिथेलियम जो है इसको, या पूरा ये जो basement membrane with squamous epithelium is called as epidermis बच्चों, एपिडर्मिस, ठीक है। और ये हो गया अपना डर्मिस। नाउ क्वेश्चन इज कि इस डर्मिस में क्या है, क्या है इस डर्मिस में, देखेंगे। अरे यार, हम्म, इस डर्मिस में पाया जाता है dense, dense irregular, irregular connective tissue. Okay, क्या पाया जाता है? Dense irregular connective tissue. Dense irregular connective tissue है, इसका मतलब क्या है कि सेल्स जो हैं वो दूर दूर पाई जा रही हैं। अब यहां पर डेंस इरेगुलर Connective Tissue के पास क्या होगा, ये देखो यहां पर क्या होंगी, ब्लड वेसल्स। क्या होंगी यहाँ पे? ब्लड वेसल्स। क्योंकि अभी आपने देखा था कि जो एरियोलर टिश्यू था उसके पास ब्लड वेसल्स, जो ब्लड सप्लाई है वो भी होती है, सब कुछ तो होता है उसके पास, ठीक है। अब आप एक और चीज देखेगा जो मैं बोल रही हूं, इसके जस्ट नीचे, इसके जस्ट नीचे, इसके जस्ट नीचे, ये क्या हो रहा है यार, देखिए कौन सा कलर लूं, ये वाला लेती हूँ। देखिए इसके जस्ट नीचे आपको एक और टिश्यू दिखाई देगा, ये देखिए इसके जस्ट नीचे आपको एक और टिश्यू दिखाई देगा। इस टिश्यू को आप कहते हैं सबक्यूटेनियस टिश्यू, इसे आप कहते हैं सब क्यूटेनियस टिश्यू। ठीक है, कोई दिक्कत? सबक्यूटेनियस टिश्यू किससे बन मिलके बनता है? ये बनता है एरियोलर। सबक्यूटेनियस टिश्यू से किससे मिलके बनता है? कलर विजिबल ही नहीं होगा। हाँ, सबक्यूटेनियस टिश्यू मिलकर बनता है एरियोलर और एडिपोज टिश्यू से। ठीक है, उसके बाद नीचे होती हैं मसल्स। नीचे क्या होती हैं? मसल्स। बना लो मसल्स, बहुत सारी मसल्स बना दो। ठीक है, ये हो गई मसल्स। ओके, ठीक, क्या देख रहे हो तुम, क्या देख रहे हो? डेंस इरेगुलर Connective Tissue है, मतलब यहां पर भी एरियोलर होगा, एरियोलर होगा। ओके, तो ये पूरा पार्ट किसका है? ये पूरा पार्ट क्या है? ये पूरा पार्ट है स्किन। स्किन को जो है वो बेसिकली जो इसको छोड़ दीजिए आप, इतना छोड़ दीजिए आप एपिडर्मिस का पार्ट। डर्मिस और सबक्यूटेनियस टिश्यू किससे मिलकर बनते हैं बेटा? एरियोलर टिश्यू से। डेंस इरेगुलर Connective Tissue क्या है? डेंस इरेगुलर Connective Tissue पढ़ रहे हो ना, डेंस इरेगुलर Connective Tissue में तुमने दो ही एग्जाम्पल पढ़े ना, कौन सा बोलो बोलो कौन सा पढ़ा तुमने? एक पढ़ा तुमने एरियोलर, एक तुम्हें पढ़ना है एडिपोज। समझ रहे हो ना बात को? अब कहानी ये है कि इन दोनों में वही पाए जाते हैं, पूरा जो सबक्यूटेनियस टिश्यू है इवन डर्मिस, ये इन्हीं एरियोलर टिश्यू से मिलकर बनता है। ठीक है, अब इसके जस्ट नीचे होती है मसल। तो अल्टीमेटली ये जो दोनों लेयर हैं ये किससे मिलके बनी है? एरियोलर टिश्यू से। और एरियोलर टिश्यू क्या करती है? मसल को कनेक्ट करती है। तो हमेशा ये याद रखना है कि आ, क्या कहें हम, आ, जो डेंस इरेगुलर Connective Tissue होता है इसमें बहुत सारे यहाँ पर, मतलब नीचे वाले में तो स्पेसिफिकली एरियोलर और एडिपोज है, ठीक है, इस जो सबक्यूटेनियस टिश्यू है, पर डेंस में भी एरियोलर Connective Tissue है और फाइबर्स हैं। क्या है बेटा इसमें? फाइबर्स, ठीक है, फाइबर्स है इसमें। मेनली कौन सा फाइबर? दोनों फाइबर होते हैं, कोलेजन और इलास्टिन, ठीक है, दोनों होते हैं। ओके, अब बुढ़ापे में डेंस इरेगुलर Connective Tissue में जो फाइबर्स होते हैं, ठीक है, पढ़ाया ना मैंने आपको, जो फाइबर्स होते हैं, जो कोलाजन इलास्टिन होते हैं, ये कम होने लगते हैं। कम होने की वजह से आप इस स्किन को उठाएंगे ना तो आसानी से उठ जाएगी, ठीक है।
बुढ़ापे में दो चीजें आपको दिखाई देती। अभी आपकी स्किन क्या है, मोटी मोटी है, है ना, क्योंकि आपकी जो सबक्यूटेनियस लेयर है उसमें एडिपोज टिश्यू भरा हुआ है। पर जैसे जैसे आप बूढ़े होते जाते हैं ये एडिपोज टिश्यू खत्म होता जाता है, तो आपकी स्किन पतली हो जाती है। पह-, अभी आप अपनी स्किन को खींच नहीं सकते, पर जब आप बूढ़े होंगे तो आप अपनी स्किन को खींच के उठा सकते हैं, क्योंकि बीच वाली जो डर्मिस लेयर है इसमें बहुत सारे फाइबर्स होते हैं, ठीक है। तो ये फाइबर जो है इनका रेशियो कम होने लगता है और रेशियो कम होने की वजह से आप स्किन को आसानी से उठा सकते हैं, खींच सकते हैं, ऐसे उठा लो, ठीक है। इतनी बात क्लियर हो गई, इसमें किसी को कोई कंफ्यूजन तो नहीं। तो ये हो गया बच्चों क्या हमारा एरियोलर टिश्यू। कौन सा टिश्यू है ये बेटा? एरियोलर टिश्यू है ये। इस एरियोलर टिश्यू में सेल्स दूर दूर होती हैं। अभी तो ये मैंने बताया कि कहाँ पाया जाता है, तो हमको ये समझ में आया कि कहाँ पाया जाता है। ये पाया जाता है बिनेथ द स्किन, या बिनेथ द स्किन, या स्किन में भी तो है। ये डेंस इरेगुलर Connective Tissue क्या है, ये एरियोलर ही तो है। अब तो स्किन में हमारे पास क्या है, सबसे पहले होती है एपिडर्मिस, ठीक है। स्किन में सबसे पहले क्या होता है, एपिडर्मिस, फिर होता है डर्मिस, और फिर एपिडर्मिस और डर्मिस को एक साथ हम लोग क्या कहते हैं, अभी कहाँ लिखूं यार, एपिडर्मिस और डर्मिस को एक साथ हम लोग क्या कह देते हैं, स्किन, ठीक है, क्या कह देते हैं, स्किन। और स्किन के नीचे होता है सबक्यूटेनियस टिश्यू, जिसके अंदर एरियोलर और एडिपोज टिश्यूज दोनों पाए जाते हैं। तो डेंस इरेगुलर Connective Tissue से क्या होता है कि आपकी स्किन में टाइटनेस बनी रहती है, क्योंकि इसमें बहुत सारे फाइबर्स होते हैं, कोलेजन फाइबर होता है। आजकल बहुत सारी क्रीम व्रीम आती हैं जैसे ओले टोटल रिपेयर फाइव, इसका मतलब ये है कि आपकी स्किन में कोलेजन का फाइबर बनता रहेगा। तो आपकी स्किन जो है ना, स्किन जो है वो मसल को छोड़ेगी नहीं आसानी से, ठीक है। जब स्किन मसल को छोड़ देती है तो ऐसे उठने लगती है, बुढ़ापे में ऐसा ही होता है, ठीक है। और स्किन मोटी ताजी रहेगी। अब मुझे तो तुम देखते ही हो ना, तो ये यहाँ पर एडिपोज टिश्यू भरा हुआ है सबक्यूटेनियस टिश्यू में, ठीक है। And all these part attach with the muscles, okay. तो ये हो गया एरियोलर टिश्यू का लोकेशन। अब हम लोग क्या देखेंगे बच्चों, अब हम लोग देख रहे हैं कि एनसीईआरटी हमारी आ, क्या डायग्राम दे रही है, क्योंकि वो जानना अपने को बड़ा बेहद जरूरी है ना। आ जाओ बच्चों, चलो देखिए, सो लेट्स स्टार्ट कि कौन कौन सी सेल्स हैं। नाउ चलो सबसे पहले हम देखते हैं यहाँ पर है फाइब्रोब्लास्ट। यहाँ पे कौन सी सेल है, फाइब्रोब्लास्ट। फाइब्रोब्लास्ट है तो ये क्या बनाएगी बेटा, फाइबर्स। फाइब्रोब्लास्ट क्या बनाती है बोलो, यहाँ पे लिखते भी जा रही हूं मैं, ठीक है। फाइब्रोब्लास्ट ये भी लिख चुकी हूँ शायद। फाइब्रोब्लास्ट क्या बनाती है, फाइबर्स बनाती है। कौन से फाइबर बनाएगी, एक बनाएगी कोलेजन और एक बनाएगी इलास्टिन, ठीक है। एक बनाएगी कोलेजन और एक बनाएगी इलास्टिन, ठीक है। उसके बाद कोलेजन आपको स्ट्रेंथ देता है, इलास्टिन आपको फ्लेक्सिबिलिटी देता है। ये है मैक्रोफेज।
अब मेरे को थोड़ा सा कुछ कुछ लग रहा है कि मैं थोड़ा सा आपको डब्ल्यूबीसी देखो, आप एरियोलर टिश्यू देख रहे हैं, आप एरियोलर टिश्यू आपको दिखाई दे रहा है। अब आप देखो ये क्या दिख रहा है आपको, ये है फैट सेल्स, ठीक है, फैट सेल। मैडम पढ़ा आप एरियोलर टिश्यू रही हो, इसमें कैसे फैट सेल आ गई मैडम? अरे एक दो इसमें भी रहती हैं, ठीक है। उसके बाद ध्यान से देखते जाइए, ये हैं आपके बैसोफिल, बैसोफिल ये है, ठीक है, क्या है ये आपके बैसोफिल, ठीक है। उसके बाद ये हैं आपके न्यूट्रोफिल, ओके, इनके बारे में मैं आपको थोड़ा सा भी बाद में बताऊंगी, ओके। नाउ ये है आपकी मास्ट सेल, ठीक है, ये क्या है आपकी मास्ट सेल। देखो मैं थोड़ा सा इसको अच्छे से पूरा क्लियर करके लेबल करती हूँ, ध्यान से देखना। फाइब्रोब्लास्ट क्या बनाते हैं? फाइबर्स। अभी हम कुछ और नहीं लिखेंगे, सिर्फ समझ लें डायग्राम। फाइब्रोब्लास्ट से बनते हैं फाइबर्स। एडिपोज टिश्यू जो फैट स्टोर करते हैं। मैक्रोफेजेस एक टाइप की डब्ल्यूबीसी है, ये भी एक डब्ल्यूबीसी है, ठीक है, ये भी एक डब्ल्यूबीसी है, ये भी एक डब्ल्यूबीसी है, ठीक है। Sometime the, sometime the WBC get sensitized and converted into the mast cell. ये है आपकी बी सेल जो कि एक डब्ल्यूबीसी है, ठीक है। उसके बाद ये जो आपको थ्रेड टाइप के दिख रहे हैं ये क्या है आपके फाइबर्स। अब बच्चों ना मैं आपको बताऊं, ऐसा ही डायग्राम आपके नीट के एग्जाम में एज इट इज आ सकता है, समझ रहे हो, एज इट इज ये पूछा जा सकता है। तो ये चीज अपने दिमाग में रखना कि एज इट इज डायग्राम हमको एग्जाम में पूछा जा सकता है, ठीक है। चलो अच्छा, डब्ल्यूबीसी में आप डब्ल्यूबीसी के बारे में मैं आपको फ्लूइड Connective Tissue में एक बार रिवाइज करा दूंगी, तो टेंशन ना लेना, ठीक है। चलो अब थोड़ा सा ये क्या है, earphone shape, it is not basophil, it is eosinophil, ठीक है। ये ईयरफोन शेप का जो वो रहता है ना, क्या नाम से, nucleus, it is like that. तो ये क्या होता है, इओसिनोफिल। क्या होता है, इओसिनोफिल, ठीक है, ये क्या होता है, इओसिनोफिल। उसके बाद अगर आप बाइलोब्ड ही अगर ऐसा न्यूक्लियस दिख रहा है तो ये है बैसोफिल। बैसोफिल का ही कन्वर्जन होता है आपका मास्ट सेल, ठीक है, ओके, मास्ट सेल। उसके बाद अगर आपको ट्राइलोब्ड न्यूक्लियस दिख रहा है, it is like that only, ठीक है, ये ऐसा, तो ये है न्यूट्रोफिल। थोड़ा सा आपको बता दूंगी जब मैं फ्लूइड के बारे में बताऊंगी, हालांकि फ्लूइड Connective Tissue आपको पढ़ना नहीं है क्योंकि ऑलरेडी हम ब्लड के बारे में पढ़ चुके हैं। तो ये ना आपसे एनसीईआरटी का ये वाला डायग्राम आपके नीट एग्जाम में एज इट इज पूछा जा सकता है, तो फिर मुझे मत बोलना मैंने बताया नहीं था, ठीक है। चलो आगे बढ़े हम लोग, कोई दिक्कत इसमें, आगे बढ़ते हैं। ये एडिपोज टिश्यू है, बट फर्स्ट हम लोग एडिपोज टिश्यू के बारे में पढ़ तो लें। चलिए कहाँ था यार, हाँ, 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 हाँ। तो एरियोलर टिश्यू के अंदर क्या होता है? मैट्रिक्स, मैट्रिक्स, मैट्रिक्स क्या होता है? Matrix is the intracellular material which is formed by the cells. जो टिश्यू की सेल है वही मैट्रिक्स बनाती हैं। क्या क्या होता है इसमें? म्यूकोपॉलीसैकेराइड एंड ग्लाइकोप्रोटीन। इसमें बहुत सारी इरेगुलर सेल्स होती हैं जो कि डिफरेंट फंक्शन परफॉर्म करती हैं। जैसे फाइब्रोब्लास्ट क्या बनाती हैं? फाइब्रोब्लास्ट बनाती हैं फाइबर्स। मैक्रोफेजेस क्या करती हैं? फैगोसाइटोसिस, ठीक है, ओके। उसके बाद मास्ट सेल क्या करती हैं? इन्फेक्शन से प्रिवेंशन, ठीक है, ओहो हो हो, इन्फेक्शन से प्रिवेंशन लिख दिया, इन्वेंशन, ठीक है, इन्फेक्शन से प्रिवेंट करती हैं, इन्फेक्शन प्रिवेंशन लिख देती हूँ मैं, ठीक है। उसके बाद क्या है? प्लाज्मा सेल ये बनाती हैं बी लिम्फोसाइट। ये बी लिम्फोसाइट क्या है मैडम? बेटा ब्लड का लेक्चर लगाओ ना, ब्लड का लेक्चर लगाओ तो आपको क्लियर हो जाएगा। चलो मैट्रिक्स समझ में आ गया कि किससे किससे बना होता है ना। अब मैट्रिक्स में दो प्रकार के फाइबर्स होते हैं। अच्छा एक चीज आप ये याद रखो जो मैं बता रही थी, यहाँ पे डायग्राम में हम लोग लिख भी सकते हैं ये कि एरियोलर Connective Tissue को इरेगुलर Connective Tissue कहते हैं जो कि स्किन में पाया जाता है। अब बेटा स्किन को हम कैसा भी खींच सकते हैं ना, अब कोई तुम्हारे गा-, गाल ऐसे पकड़ खींचता है, बोगले बोगले बुश, कोई ऐसे पकड़ के खींच लेता है, किसी को मारना होता है तो खींच लेता है। तो स्किन को तो हम किसी भी डायरेक्शन में खींच सकते हैं। क्यों? क्योंकि skin is made up of areolar connective tissue. इसके बिना the skin areolar connective tissue होता है जो कि इरेगुलर है, और हम उसका जो पुलिंग फोर्स होता है, इनमें जो फाइबर्स पाए जाते हैं उनका खुद का कोई डायरेक्शन नहीं है। फाइबर्स किसी भी जगह पे पाए जाते हैं और किसी भी जगह पे पाए जाने की वजह से हम स्किन को किसी भी जगह से खींच सकते हैं। अगर फाइबर्स किसी स्पेसिफिक जगह पे अरेंज्ड होते तो पुलिंग फोर्स किसी स्पेसिफिक जगह पे होता। यहाँ पर पुलिंग फोर्स की कोई स्पेसिफिक जगह नहीं है बेटा, इसमें पुलिंग फोर्स कहीं से भी लग रहा है क्योंकि फाइबर्स तो हर जगह है, वो कोई अरेंजमेंट तो है नहीं। अब हमको ये जानना है कि कितने प्रकार के फाइबर्स होते हैं एरियोलर Connective Tissue में। आ जाओ, आ जाओ रे, आ जाओ, ठीक है। एरियोलर Connective Tissue में, अ, कहाँ गया, कहाँ गया, हाँ, दो प्रकार के होते हैं। एक होता है व्हाइट कोलेजन फाइबर जो कि कोलेजन प्रोटीन से बना होता है, और होते हैं येलो इलास्टिन फाइबर जो कि इलास्टिन प्रोटीन से बने होते हैं। व्हाइट का कलर व्हाइट होता है और येलो का कलर येलो होता है। वाह मैडम वाह, क्या बताया आपने, सफेद का कलर सफेद और पीले का कलर पीला। फंक्शन क्या करता है ये? सपोर्ट करता है और पैकेज करता है टिश्यू को, ठीक है। एक सपोर्ट तो कर ही रहा है, आप देख ही रहे हैं कि स्किन को ऐसा कभी नहीं होता कि किसी ने मेरे गाल पकड़ के खींच लिया और मेरे गाल उसी के हाथ में आ गया, ऐसा कभी होता है क्या? नहीं होता। तो ये सपोर्ट कर रहा है, ऑर्गन्स को पैक करने का काम करता है, ऑर्गन्स के अंदर होता है, ऑर्गन्स के बाहर होता है, ताकि किसी भी प्रकार का कोई डैमेज कभी भी ना हो, क्योंकि, अ, इसके अंदर बहुत सारे फाइबर्स होते हैं तो कोई जर्क लग भी रहा है तो जर्क फाइबर्स सहते जाते हैं, ठीक है। ये helps, helps in the repair of tissue, बिल्कुल सही बात है। देखो मान लो, मान लो स्किन में कट लग गया, खून निकलते जा रहा, निकलते जा रहा, then who will repair? WBC will repair and fibers will repair. और ये दोनों चीजें एरियोलर के पास हैं, इसलिए वो रिपेयर में भी भाग लेता है। तो ये दो फंक्शंस हो गए। Now let's start with the adipose tissue. Adipose tissues जो होते हैं they are the fat storing connective tissue, ठीक है। क्या होते हैं ये? फैट स्टोरिंग connective tissue होते हैं, ठीक है। फैट स्टोरिंग connective tissue क्यों कह रहे हैं? क्योंकि ये फैट को स्टोर करते जाते हैं, ओके। जब ये जवान होते हैं ये सेल्स, जब ये नए नए बने होते हैं तो इनमें फैट का स्टोरेज इतना नहीं होता, पर जैसे जैसे ये सेल बड़े होते जाते हैं, मतलब बूढ़े होते जाते हैं, फैट का स्टोरेज इसमें बढ़ता जाता, बढ़ता जाता, बढ़ता जाता, बढ़ता जाता है, ठीक है, ओके। तो these are the aggregation of fat cell और एडिपोज सेल, ठीक है। इन सेल्स का एक स्पेसिफिक नाम होता है which is called as adipocyte. क्या नाम है बच्चों? एडिपोसाइट। ये जो बड़ी बड़ी सेल्स दिख रही हैं आपको, इन्हें कहते हैं एडिपोसाइट, ठीक है। फैट सेल कैसी होती है? राउंडेड होती है, ओवल भी हो सकती हैं, ठीक है। इसके अंदर बहुत सारा फैट भरा हुआ रहता है, okay. Excess of nutrient stored in the tissues. Now let me explain you something. Body has the tremendous power. Body has the tremendous power to convert every nutrient into the fat, ठीक है बेटा। अब कोई मुझे ये बोले कि आ, मैं अपने खाने में I always use two spoons of oil, ठीक है, बहुत स्टाइल मार के लोग बोलते हैं ये चीज़। जैसे मैं ही बोल दूं, मैंने बोला सोनू भैया आज से मैंने दो चम्मच खाना तेल शुरू कर दिया है, अब ले चार ग्लास जूस पी लिया मैंने, ठीक है, फिर मैंने संतरे खा लिए, ठीक, उसके बाद मैंने बहुत सारा मीठा खा लिया, रसगुल्ले खा लिए, बस। पर सोनू भैया चम्मच अपन दो ही यूज करते हैं। बेटा मेरे बच्चों, बॉडी के अंदर ये पावर होता है कि वो शुगर को भी फैट में कन्वर्ट कर सकती है। तो सिर्फ घी खाने से, तेल खाने से आदमी मोटा नहीं होता, आदमी चीनी खाने से भी मोटा होता है, क्योंकि बॉडी के अंदर ये पावर है कि वो चीनी को भी फैट में कन्वर्ट, शुगर को भी फैट में कन्वर्ट कर सकती है। कौन सा प्रोसेस है ये? अरे बोलो ना, it is called as gluconeogenesis, ठीक है, okay. Actually not gluconeogenesis, gluconeogenesis में ग्लूकोज बनाते हैं, लिपोजेनेसिस कह सकते हैं इसको हम लोग, ठीक है। और वो जो फैट आप खा रहे हो ना, मैं तो खाती नहीं हूँ मैडम कुछ, फिर भी कभी पतली नहीं होती हूँ, तो आपको ये याद रखना है कि शुगर कम खाइए, ओके। और ये जो शुगर से फैट बना है और ये ये सेल्स के बीच में घुसता जाता, घुसता जाता, घुसता जाता, घुसता जाता और सेल बड़ी हो जाती है। जब सेल बड़ी हो जाती है बच्चों, तो इनका न्यूक्लियस जो होता है वो साइड में लात मार के भगा दिया जाता है। देखो पहले कम फैट था सेल के अंदर तो न्यूक्लियस पास था, और फैट बढ़ा, न्यूक्लियस साइड हो गया, इतना फैट बढ़ गया सेल के अंदर तो न्यूक्लियस बिल्कुल कोने पे जाके छुपके बैठ गया, ठीक है। अब कहाँ कहाँ पाए जाते हैं बताइए। सबसे पहला एग्जाम्पल तो अभी थोड़ी देर पहले ही अपन डिस्कस कर रहे थे, adipose tissue, look at this. तो आपके सबक्यूटेनियस टिश्यू में कौन सा टिश्यू, कौन सा टिश्यू है, ठीक है, सबक्यूटेनियस जो लेयर है उसमें पाया जाता है एडिपोज टिश्यू, जो आपको आ, कहते हैं चब्बी चिक्स देने में काम करता है, ठीक है। Look at my cheeks, lots of adipose tissue. उसके बाद ये कहाँ पाए जाते हैं? हार्ट के, किडनी के, आई बॉल्स, मतलब जहां जहां पर भी आपको ये ऐसा फील होता है, दबा सकते हैं आप वो जगह, वहां वहां पर एडिपोज टिश्यू पाया जाता है, ठीक है। ये बेटा एनसीईआरटी का डायग्राम है, एनसीईआरटी का डायग्राम है। ये देखो फैट, ये एक एडिपोसाइट का डायग्राम है, ठीक है। This is the diagram of one adipocyte, ठीक है। इस एडिपोसाइट के सेंटर पर फैट स्टोर हुए जा रहा है। पहले ये फैट स्टोरेज एरिया कैसा था? छोटा, पर जैसे जैसे आप फैट स्टोर करते गए फैट स्टोरेज एरिया बढ़ता गया। ये इसका न्यूक्लियस है, फैट स्टोर होने की वजह से न्यूक्लियस को कोने पे लात मार के फेंक दिया गया। अब सेल है तो प्लाज्मा मेम्ब्रेन तो होगा ही। यही डायग्राम आपके एनसीईआरटी में भी दिया है और आपको पहचानने के लिए भी आ सकता है। क्या करते हैं देखो, how cute, ठीक, how cute ही और she is, ठीक है, isn't it so beautiful. क्या करते हैं? फैट रिजर्वायर होते हैं, शॉक एब्जॉर्प्शन कुशन का काम करते हैं, बिल्कुल सही बात है, ठीक है। एक्ट एज ए इंसुलेटर, सीधी बात है बेटा, स्किन के स्किन के नीचे है तो आपके चेहरे को एक शेप देता है, ठीक है, समझ में आ रही बात, चेहरे को एक शेप देता है, कुशन की तरह बिहेव करता है कि कोई भी इन्फेक्शन ट्रैवल करता हुआ ऑर्गन के अंदर ना घुस जाए और ऑर्गन को डैमेज ना कर दे, तो ये एक प्रोटेक्शन करता है। इंसुलेशन कैसे करता है? अब सनलाइट बॉडी के इंटरनल पार्ट को डैमेज ना करे तो फैट उनको कैच करता रहता है, तो एक इंसुलेटर की तरह भी बिहेव करता है। ठंडी में ठंड बहुत ज्यादा लगती है, तो अगर आपके ऊपर फैट का लेयर है तो आपको ठंड लगेगी नहीं ज्यादा, ठीक है, तो ज्यादा मोटा तो कम ठंडी, हालांकि ऐसा होता नहीं है मेरे साथ, तो ऐसा नहीं है बाबा। चलिए अब हम बात करेंगे डेंस Connective Tissue. शुरू करें, आ, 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 आ जाओ आ जाओ बच्चों, आ जाओ आ जाओ आ जाओ। तो डेंस Connective Tissue में जैसा कि मैंने आपको बताया, dense connective tissue, okay okay, ध्यान से देखिए, डेंस Connective Tissue में what you have to learn, क्या तुम्हें लर्न करना है? डेंस Connective Tissue में हमें एक बात समझनी है कि जो मैट्रिक्स है, जो मैट्रिक्स है वो बहुत ही ज्यादा मोटा है, matrix is very very dense. अब डेंस Connective Tissue में मैट्रिक्स डेंस क्यों है? क्योंकि इनके मैट्रिक्स में है बहुत सारे फाइबर्स। आई बात समझ में? इनके मैट्रिक्स में है बहुत सारे फाइबर्स, ठीक है। अब डेंस Connective Tissue जो है, ध्यान से समझना है, डेंस Connective Tissue देखो, अरे यार यहाँ पर अगर आप देखें, हम्म, डेंस Connective Tissue कहाँ था? डेंस Connective Tissue भी दो प्रकार का हो सकता है, रेगुलर और इरेगुलर, यही अपन ने पढ़ा था। आज हम लोगों को किसके बारे में भी डिस्कस करना है, ओके। ये दो प्रकार के होते हैं, डेंस रेगुलर और डेंस इरेगुलर, ठीक है। देखिए अलग से लिख दिया मैंने यहाँ पे, हालांकि पहले बना चुकी हूं मैं। एक होता है डेंस रेगुलर और एक होता है डेंस इरेगुलर Connective Tissue. अब Connective Tissue नहीं लिख रही हूं, ठीक है ना, डेंस इरेगुलर। सबसे पहले let, let me take the example of dense regular, ठीक है। एग्जाम्पल ले ले, हम लोग डेंस रेगुलर के बारे में पढ़ना शुरू कर रहे हैं। डेंस रेगुलर की कहानी ये है कि मोटा होगा मैट्रिक्स और रेगुलर होगा, तो इसमें जो फाइबर अरेंजमेंट होगा, इसमें जो फाइबर अरेंजमेंट होगा, फाइबर अरेंजमेंट इज फिक्स्ड, ठीक है। फाइबर अरेंजमेंट कैसा होगा? फिक्स्ड होगा, ठीक है। फाइबर अरेंजमेंट बिल्कुल फिक्स होगा, लाइन वाइज बिल्कुल अच्छे से फाइबर्स अरेंज होंगे, ठीक है। ऐसा क्यों होगा? फाइबर को क्यों ऐसा अरेंज करना जरूरी है? To know the pulling force. ऐसा क्यों किया? To know the pulling force. समझ में आ गई बात आपको कि डेंस रेगुलर Connective Tissue क्या होता है कि जो फाइबर्स होते हैं वो बिल्कुल अच्छे से अरेंज रहते हैं। अरेंज क्यों है? ताकि उनको पता रहे कि उनको कहां से किसको खींचना है। डेंस इरेगुलर में ऐसा नहीं होता है बच्चों, डेंस इरेगुलर में ऐसा नहीं होता, पढ़ेंगे उसके बारे में भी। तो डेंस रेगुलर की कहानी ये है कि फाइबर्स का अरेंजमेंट बहुत अच्छे से फिक्स्ड जगह पर, यहाँ पर फाइबर का अरेंजमेंट है, यहाँ पर फाइबर का अरेंजमेंट है, ताकि उनको पता रहे कि उनको किस जगह पर अपना पुलिंग फोर्स लगाना है, ठीक है। डेंस रेगुलर के बेहतरीन एग्जाम्पल्स में से है, ठीक है, क्या है? टेंडन, टेंडन एंड लिगामेंट। जब भी मैं ये कलर यूज करती हूँ तो मुझे ऐसा लगता है इसको पीलिया हो गया है, ठीक है। तो एक होता है टेंडन और एक होता है लिगामेंट, सुना होगा आपके ने, और ऐसा हो ही नहीं सकता कि मैं तुमको पढ़ाऊं और इसके बारे में ना बताऊं, क्योंकि ये तो बहुत ही कॉमन सी चीज है बच्चों। चलो टेंडन के लिए मैंने आपको एक शॉर्ट फॉर्म बताया था ना, एम टी बी, रट लो बेटा, रट लो, ठीक है। तो अगर आपको मसल से बोन को अटैच करना है तो मसल टेंडन बोन, ठीक है। मसल से बोन को अटैच करने के लिए tendon and bone ligament bone, ठीक है। बोन से बोन को अटैच करने के लिए लिगामेंट, ओके। नाउ एक एक करके हम एक डायग्राम बनाते हैं और उससे कहानी समझते हैं कि व्हाट इज अ टेंडन और व्हाट इज अ लिगामेंट, ठीक है, ओके। चलो तो टन टना टन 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 टारा, टेंडन के बारे में पढ़ते जाना, ठीक है। Let's start.
चलो बना लो बोन, बनाओ बोन। चलो किसकी बोन बनाऊं बताओ, सबसे आसान तुमको कौन सा मूवमेंट लगता है? अरे यार कौन सा बनाती हूँ, एक्सरसाइज करने जाते हैं ना अपन, अब एक्सरसाइज कैसे करते हैं? लड़कों को क्या एक्सरसाइज में सबसे अधिक बनाना है? बाइसेप, ठीक है। तो कोई लड़के को बोलते चलो बाइसेप दिखाओ, तो कैसे करता है? ऐसा थोड़ी करके दिखाता है, मतलब ऐसे भी दिखा सकते हैं, वो तो ट्राइसेप होता है ऐसा। तो बाइसेप बना लेते हैं, आ जाओ। <clears throat> बाइसेप जो है, एक बोन ये बना लेते हैं अपन, एक बोन अपन ये बना लेते हैं। ये कौन सी बोन है बेटा? जो यहाँ बोन होती है उसको क्या कहते हैं अपन? उस बोन का नाम है बताओ, humerus. This is called as humerus है, ह्यूमरस पढ़ा चुके हैं बोन, ठीक है। तो ये है अपनी ह्यूमरस, ह्यूमेरस, ठीक है। और इसके नीचे एक होता है हड्डा, हड्डी, हड्डा जो भी बोलो यार, ठीक है। इसके नीचे अपन को बनानी है दो बोन्स। दो बोन्स कौन कौन सी? एक रेडियस और एक अल्ना। एक है रेडियस और एक है अल्ना। चलो आ जाओ बना लो। एक बनाओ रेडियस, ठीक है, ओके, हालांकि इतनी फ्लेक्सिबल होती नहीं है। एक बनाओ अल्ना, ठीक। अब, अब एग्जैक्टली ऐसा नहीं दिखेगा पर ठीक है यार, इतना एडजस्ट करो। ये है रेडियस, ना ना ना, बड़ी वाली कौन सी होती है? अल्ना। ये है अल्ना और ये है रेडियस। अब ये हमें नहीं समझना है कि कौन सी बोन है, हमको तो ये समझना है, हमको तो ये समझना है भाई कि ये जो कहानी है, ठीक है, ये जो कहानी है, अब हमको क्या करना है, ये हमारा हाथ है और हम चाहते हैं कि ऐसे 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 करें हम लोग, ये ऐसे ऐसे करें हम लोग। अब ऐसे ऐसे कैसे कर पाओगे? ये भी तो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ना, क्या ऐसे ऐसे कैसे करेगा? चला जाओ, कैसे करेगा तुमको बताते हैं। ये बनाओ एक मसल। ये कौन सी बनाई तुमने मसल बेटा, कौन सी बनाई बोलो? ये क्या है, ये क्या है बोलो? ये है आपका बाइसेप मसल, ठीक है, ये है आपकी बाइसेप, ठीक है। तो अगर बॉडी बनाते हो ना तो ये वाली मसल को उठाते हो, फुलाते हो, ठीक। अब इस बाइसेप वाली मसल से तुमने क्या जोड़ना है, ध्यान से देखो। इस बाइसेप वाली मसल से जोड़ो ह्यूमरस को और इस बाइसेप वाली मसल से जोड़ दो इस वाली रेडियस बोन को, ठीक है। क्या देख रहे हो तुम? देखो ये एक बोन है, this is the bone, this is the muscle and this is the bone. अब ये क्या है बेटा, ये जॉइंट क्या है, ये टेंडन है कि नहीं है? बोलो टेंडन है कि नहीं है? समझ गए ना मेरी बात को? अब कहानी समझो, जो फैक्ट है वो क्या है, बड़ा मजा आएगा सुन के। टेंडन ना ना मुन्ना ना, अच्छा कलर यूज करती हूँ, कौन सा यूज करूं बताओ तुम लोग, कौन सा पसंद है? ये वाला कर लेती हूँ। चलो टेंडन के बारे में देखो क्या है टेंडन। टेंडन एक नॉन स्ट्रेचेबल डेंस रेगुलर connective tissue है। क्या बोल दिया मैडम, क्या बोल दिया, सर फोड़ लूं क्या मैं? ना मुन्ना, सर नहीं फोड़ना, सुनो मेरी बात। ये है डेंस, ये तो हम समझ गए। डेंस क्यों है? क्योंकि इसके अंदर जो फाइबर्स पाए जाते हैं ना वो बहुत ज्यादा है। है रेगुलर, रेगुलर क्यों है? क्योंकि फाइबर्स जो पाए जा रहे हैं उनका अरेंजमेंट बिल्कुल सटीक है। उनको पता है कि भैया हाथ ना, तुमने कभी देखा है कि ये हाथ पीछे मुड़ जाए और ऐसा छुए? नहीं होता ना। हमको पता है कि हमारा पुलिंग फोर्स यही है और हमेशा ऐसा ही रहेगा, इसलिए रेगुलर। तो ये कैसा हो गया? डेंस रेगुलर। और क्या बोला मैंने? डेंस रेगुलर और, और, और क्या बोला? डेंस रेगुलर, देखो तुम भूल गई ना मैं, डेंस रेगुलर, हाँ हाँ याद आ गया मुझे, नॉन स्ट्रेचेबल, ठीक है, नॉन स्ट्रेचेबल, ठीक है। ये है dense non stretchable connective tissue. Non stretchable क्यों बोला मैंने, क्यों बोला नॉन स्ट्रेचेबल? देखो बेटा ध्यान से समझो, ये जो Connective Tissue है ना, टेंडन, टेंडन ये बनता है कोलेजन फाइबर से। किससे बनता है? कोलेजन फाइबर से। और कोलेजन फाइबर में स्ट्रेच होने का प्रॉपर्टी नहीं होता, समझ गए? टेंडन जो होता है ये आपके नॉन स्ट्रेचेबल Connective Tissue से बना होता है। अब तुम एक चीज ध्यान से देखो, जब तुम ऐसा हाथ उठाते हो, ये ऐसा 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 देख रहे हो ना, तो ये वाली चीज आप, ये वाला जो बीच का जो मसल है ना, इस जॉइंट को आप हिला नहीं सकते, क्योंकि अगर ये जॉइंट हिला पाते ना तो ये वाली बोन भी हिलती रहती साथ में, पर नहीं होता। ऐसा ऐसा देखो, ऐसा, ये, ये वाली बोन नहीं हिल रही है ना, ये वाली बोन तो अपनी जगह पर है। इसका मतलब ये कि इन दोनों बोन्स के बीच में एक स्ट्रेच, नॉन स्ट्रेचेबल टिश्यू है जिसका नाम है कोलेजन फाइबर। कोलेजन फाइबर जो है वो टेंडन बनाता है। टेंडन, अ, की वजह से आप किसी भी एक बोन को दूसरी बोन के ऊपर फिसला सकते हो, ठीक है। तो ये एक नॉन स्ट्रेचेबल टिश्यू है और ये क्या देता है? स्ट्रेंथ। क्या देता है बेटा? स्ट्रेंथ देता है, ये याद रखना। चलो अब दूसरी कहानी सुन लेते हैं, क्या कहना चाहती हूं मैं। अब इन दोनों बोन्स के बीच में लुक एट दिस, ये दिख रहा है आपको? ये दिख रहा है? बोलो, दिख रहा है ना? ये होता है अपना, ये होता है अपना लिगामेंट, लिगामेंट, ठीक है। लिगामेंट के बारे में देख लेते हैं, आ जाइए। लिगामेंट क्या कहना चाहता है? लिगामेंट बना होता है येलो इलास्टिन फाइबर से, येलो इलास्टिन फाइबर से। ये स्ट्रेचेबल होता है, ठीक है।
स्ट्रेचेबल। ओके, नाउ देखो, अब अगर ये वाला जॉइंट स्ट्रेच ना हो, स्ट्रेच ना हो तो बेटा क्या है ना कि ये हड्डी टूट जाएगी, समझ गए। इसे नॉन स्ट्रेचेबल होना जरूरी है टेंडन को, ताकि पुलिंग फोर्स जनरेट हो और आप हाथ हिला पाए, ठीक है। नहीं तो ऐसे ल-, अगर ऐसा टेंडन लूज होता ना तो आप, आपका हाथ कभी ऐसे वही नहीं होता, ऐसे फिल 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 घूमता रहता। पर टेंडन नॉन स्ट्रेचेबल टिश्यू है, ठीक है, इसलिए आप आसानी से एक हाथ, एक हड्डी को दूसरी हड्डी के ऊपर फिसला रहे हो। पर दोनों हड्डियों के बीच में कुछ ऐसे फाइबर्स, कोई ऐसा टिश्यू होना चाहिए कि जब हड्डी एक दूसरे के ऊपर फिसले, ठीक है, तो वो टूटे नहीं। तो ये क्या करता है, ये लिगामेंट जो होता है ये स्ट्रेचेबल येलो इलास्टिन फाइबर से बना होता है, ताकि हम बोन्स को, दो बोन्स को आसानी से एक दूसरे के ऊपर फिसला सके। ये बात क्लियर हो गई, इसका स्क्रीनशॉट ले लो जरा सा। तो टेंडन में, टेंडन में जो फाइबर्स रहते हैं वो पैरेलली अरेंज रहते हैं, ठीक है। फाइबर्स कैसे अरेंज रहते हैं बच्चों? पैरेलली अरेंज रहते हैं, ठीक है, ये याद रखिएगा, पैरेलल अरेंजमेंट होता है फाइबर्स का, ठीक है। इसमें क्या होता है, फाइबर्स बंडल में प्रेजेंट होते हैं, फाइबर्स बंडल में होते हैं, ठीक है, ये याद रखिएगा। अब टेंडन और लिगामेंट आपको क्लियर हो गया कि टेंडन हमको क्यों चाहिए, ताकि हम स्पेसिफिक डायरेक्शन में फोर्सफुली मूव कर पाएं। लिगामेंट क्यों चाहिए होता है कि जब हम दो बोन्स को मूव करें, मतलब जब हम जॉइंट्स पे मूव करें या जब भी हम लोग मूव करें तो दो बोन्स में कोई टकराव ना हो और वो टूटे नहीं, ठीक है। जब हम बहुत ज़्यादा एक्सरसाइज कर लेते हैं, बहुत ज़्यादा एक्सरसाइज कर लेते हैं, तो ये जो लिगामेंट होते हैं ना, इनमें स्वेलिंग आ जाती है और आपको जॉइंट्स में पेन होने लगता है, ठीक है। आ जाओ, अब हम लोग पढ़ेंगे इसकी थ्योरी के बारे में, देखते हैं भैया क्या है कहानी बोलती है। आ जाओ, ये तो हुआ adipose tissue, dense connective tissue. Dense connective tissue में फाइबर्स और फाइब्रोब्लास्ट सेल्स होती हैं। कौन कौन से फाइबर्स होते हैं? कोलेजन और इलास्टिन। फाइब्रोब्लास्ट से ही कोलेजन और इलास्टिन सेल, इलास्टिन फाइबर्स बनते हैं, which are compactly packed, packed in tendon and ligament, ठीक है, कॉम्पैक्टली पैक्ड होती हैं टेंडन और लिगामेंट में, ठीक है। Orientation of fibres in the matrix, regular और इरेगुलर पैटर्न ऑफ द फाइबर, ठीक है। तो जो आपका <clears throat> फाइबर्स का पैटर्न है वो या तो अरेंजमेंट हो सकता है या तो बिना अरेंजमेंट के हो सकते हैं। देखो यहाँ पर आप collagen white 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 देख रहे हो, व्हाइट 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 देख रहे हो, तो बिल्कुल लीनियर मैनर में आपको दिखाई दे रहे हैं। तो ये कैसा है, रेगुलर Connective Tissue है, regular regular dense connective tissue, ठीक है। उसके बाद हम लोग बात करते हैं किसकी, उसके बाद डेंस Connective Tissue दो प्रकार का हो सकता है, डेंस रेगुलर और डेंस इरेगुलर। डेंस रेगुलर देखो यहाँ पर आपको फाइबर्स कैसे दिख रहे हैं, सीधे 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 सीधे, ठीक है। यहाँ पे भी देखो व्हाइट व्हाइट कलर के सीधे दिखाई दे रहे हैं, जबकि तुम इरेगुलर में देखोगे तो फाइबर्स ये देखो यहाँ लाइन यहाँ लाइन, कहीं भी लाइन घुसी हुई है, ठीक है। ये व्हाइट व्हाइट देखो, कुछ भी आपको अरेंजमेंट समझ में नहीं आ रहा है, यहाँ तो सीधा सीधा अरेंजमेंट आपको दिखाई दे रहा है। तो डेंस रेगुलर में फाइबर का अरेंजमेंट सीधा, ताकि उनको पता रहे कि उनको किस डायरेक्शन पे मूव करवाना है।
डेंस इरेगुलर में कोई अरेंजमेंट नहीं है और उनको पता नहीं है, हर जगह मूवमेंट होता है, कहीं से भी हो सकता है, ठीक है। अब अपन बात करते हैं डेंस रेगुलर की। डेंस रेगुलर का example, collagen fibres are present in rows, ठीक है। कोलेजन फाइबर कैसे प्रेजेंट होते हैं? रोज में प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। एग्जाम्पल हो गया tendon and ligament, tendon and ligament. चलो देखो ये, देखो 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 देखो, देखो, अच्छा, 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 तो ये है अपनी मसल। कौन सी मसल है? बाइसेप मसल हो गई, ठीक है। बाइसेप मसल को, अ, एक इधर से जोड़ना है अपने को ह्यूमरस से, और इधर से जोड़ना है अपने को रेडियल मसल से, रेडियस, अ, हड्डी से। अब मसल से बोन को अटैचमेंट करने के लिए हमने बीच में क्या बना दिया? टेंडन। टेंडन कैसा दिखाई दे रहा है बच्चों आपको? व्हाइट कलर का, क्योंकि ये व्हाइट कोलेजन फाइबर से बना होता है। ये दो बोन्स हो गई, तो इस बोन को इस बोन से जोड़ने के लिए हमारे पास बीच में एक Connective Tissue दिखाई दे रहा है, it is called as ligament. इस बोन से इस बोन को भी जोड़ने के लिए वी हैव लिगामेंट। तो बोन और लिगामेंट का ये स्ट्रक्चर है, ठीक है। नाउ अब आगे बढ़ते हैं हम लोग, आगे में डेंस इर्रेगुलर Connective Tissue, ये जानना बहुत जरूरी है। देखिए डेंस इर्रेगुलर Connective Tissue की कहानी ये है, आ जाओ देखो, ये क्लियर हो गया कि regular, dense regular connective tissue में रोज में होते हैं। अब हम बात करेंगे डेंस इर्रेगुलर की। Dense, dense irregular connective tissue, irregular connective tissue. अब डेंस इर्रेगुलर Connective Tissue है तो फाइबर्स का डायरेक्शन कैसा होगा बच्चों? फाइबर का डायरेक्शन हर कहीं होगा, ऐसे हो सकता है, ऐसे हो सकता है, ऐसे हो सकता है, ऐसे हो सकता है, क्योंकि यहाँ पर पुलिंग फोर्स की कोई डायरेक्शन है ही नहीं, ठीक है। तो ये याद रखिएगा कि यहाँ पर कोई डायरेक्शन ही नहीं है, no direction of the pulling force, ठीक है। कहीं से भी खींच सकते हैं आप, कहीं से भी खींच सकते हो। अब मेरे गाल को यहाँ से भी खींच सकते हो, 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 कहीं से भी खींच सकते हो। इसका मतलब ये कि मेरी स्किन में डेंस इरेगुलर Connective Tissue पाया जाता है, ठीक है। तो एग्जाम्पल लिख लेती हूं मैं स्किन में, ठीक है। स्किन में डेंस इरेगुलर Connective Tissue पाया जाता है। कहां पर पाया जाता है बताइए मुझे? जस्ट एपिडर्मिस के नीचे, और यही डर्मिस बनाने का काम करता है। उसके बाद डेंस इरेगुलर Connective Tissue क्या बनाता है? कवरिंग। कवरिंग बनाता है बेटा। किसकी कवरिंग बनाता है? बोन की कवरिंग बनाता है, हार्ट की कवरिंग बनाता है, ठीक है। बोन की कवरिंग पेरियोस्टियम, पेरियोस्टियम, ठीक है। हार्ट की कवरिंग पेरिकार्डियम। तो ये कवरिंग बनाने का काम करता है। अब आप मेरी बात को ध्यान से समझना, कवरिंग है तो कोई भी आ, क्या कहते हैं, प्रोटेक्शन तो हमें हर जगह से चाहिए, और अगर कोई सिग्नल आ रहा है तो पूरी ऑर्गन को एक साथ मिलेगा, इसलिए फाइबर्स इरेगुलरली कहीं भी अरेंज रहते हैं क्योंकि पुलिंग फोर्स की कोई डायरेक्शन ही नहीं है। तो ये हो गया dense irregular connective tissue. Now एक बार हम लोग आ, अब dense irregular connective tissue composed of fibroblast and many fibres, same बात है, बस कहानी ये है कि रेगुलर में अरेंजमेंट था, इसमें अरेंजमेंट नहीं है। Present beneath the skin and arranged irregularly. Now listen to me very carefully what I am saying. Epidermis, ठीक है, डर्मिस, डर्मिस में जो फाइबर्स है इसमें कोई भी आपको अरेंजमेंट नहीं दिखाई देगा। जैसे आपको दिखा देती हूँ, यहाँ पे फाइबर्स दिख नहीं रहे, पर यहाँ पर जो फाइबर्स प्रेजेंट होंगे इनमें खुद का कोई अरेंजमेंट नहीं होगा, इरेगुलर मैनर पे जो है डिस्ट्रीब्यूट रहेंगे। तो ये होती है एपिडर्मिस, ये होती है डर्मिस, डर्मिस के नीचे होता है सबक्यूटेनियस टिश्यू जिसमें क्या होता है एरियोलर और फैट टिश्यूज, ठीक है। ये कहानी हो गई। इसमें बहुत सारे आर्टरीज, वेन्स, ये सारी चीजें होती हैं स्किन में। खैर ये इसके बारे में भी पढ़ना नहीं अपने को, ठीक है। नाउ बच्चों अब अपन लोग देख लेते हैं स्पेशलाइज्ड, स्पेशलाइज्ड नेक्स्ट क्लास में करवा दूंगी मैं आपको, पर आज हम लोग अभी देख लें कि हमने कर क्या क्या लिया है। देखो connective tissue, connective tissue, connective tissue, connective tissue में हमने कौन कौन सा Connective Tissue कर लिया, लूज Connective Tissue कर लिया, एरियोलर कर लिया, लूज Connective Tissue के दो टाइप कर लिए, ठीक है। उसके बाद डेंस Connective Tissue कर लिया, डेंस Connective Tissue में रेगुलर और इरेगुलर रेगुलर दोनों कर लिया, टेंडन और लिगामेंट भी कर लिए। अब बचा है हमारा specialised connective tissue. Specialised connective tissue जो होते हैं वो किसी स्पेसिफिक फंक्शन के लिए होते हैं और किसी स्पेसिफिक फंक्शन को परफॉर्म शरीर में करवाते हैं। So this is all about the connective tissue part 1. In the next class, I will tell you the specialized connective tissue. मैं ये उम्मीद कर रही हूँ कि ये कहानी आपको अच्छी तरीके से समझ में आ गई होगी। कभी भी इतना सारा नहीं पढ़ना है, यही आपके एग्जाम में आएगा, ठीक है। इतना सारा पढ़ने के चक्कर में पता चला कुछ भी नहीं समझ में आया, ठीक है। तो यही इतना ही आपको एग्जाम में आएगा जो मैंने आपको बता दिया। So I hope you learned and enjoyed the video. See you in the next class with the specialized connective tissue. तब तक घर पे रहिए, सेफ रहिए, अपना ध्यान रखिए। Thank you.